ये एक छोटा सा portable lens skyvik signi one की तरफ से, और इस पे लिखा है माई Pocket DSLR। तो क्या ये आपके फ़ोन को DSLR बना पाएगा? ये एक 60 mm telephoto lens है, DSLR जैसा इफेक्ट जिसमें हम बैकग्राउंड ब्लर देखते हैं, ये कितना कर पाएगा और कैसी इसकी इमेज, फोटो, वीडियो क्वालिटी होगी, सारी चीज़ें टेस्ट करेंगे। पर सबसे पहले डिब्बे में क्या है और इसको लगाएंगे कैसे।
डिब्बे के ऊपर उन्होंने अच्छी चीज़ लिखी, attention please make a video while unboxing of any damage loss goods claim. ये हमेशा आपको करना चाहिए जब भी कोई प्रोडक्ट आप ओपन करते हैं या कोई भी चीज़ ऑनलाइन परचेज करते हैं। ये एक कैरी पाउच है जिसके अंदर सारी चीज़ें होंगी। नीचे ये लाइक का, आपको भी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। थैंक यू लाइक करने के लिए। इसके अंदर निकलते हैं ये चीज़ें। यहाँ पे इसके अंदर भी कुछ रखा हुआ है। ये है मेन लेंस, ये है लेंस होल्डर, ये एक कैरी पाउच दिया है और ये क्लीनिंग क्लॉथ। 60 mm लेंस है जो आपके Mobile को बना देगा DSLR। एल्यूमिनियम बॉडी है। पहले आपको इसके ऊपर इस लेंस को माउंट करना पड़ेगा और अब आप इसको यूज़ कर सकते हैं अपने Mobile के ऊपर।
चलिए बाकी की सारी वीडियो इसी से रिकॉर्ड करते हैं। यहाँ पे मैं आईफोन यूज़ करूँगा और उसके ऊपर यूज़ करेंगे इस लेंस को। ये इसका मेन लेंस है और इसके ऊपर हमें इसको लगाना है। बट लगाते वक्त एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि इसका सेंटर इसके साथ मैच होना चाहिए, बिल्कुल बीच में आए, ये चीज़ ध्यान रखें। ये हो गया। और माइक यूज़ करेंगे DJI का वायरलेस माइक, ये भी लगा देते हैं। अब हमारा पूरा सेटअप रेडी है, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अगर आप अपने कैमरा के ऊपर इसको माउंट करके यूज़ करेंगे तो जैसी क्वालिटी अब आपको दिखाई दे रही है सेम क्वालिटी आपको मिलने वाली है, क्योंकि प्रेजेंटली मैंने लगा लिया है अपने आईफोन के ऊपर इस लेंस को, तो ये कुछ वीडियो क्वालिटी मिलेगी। बैकग्राउंड कितना ब्लर होता है उसका अंदाज़ा आपको यहाँ पे लग जाएगा। इस लेंस का दूसरा जो सबसे बड़ा बेनिफिट है वो ये होगा, क्योंकि आमतौर से Mobile फ़ोन जितने भी आजकल आते हैं उसमें वाइड एंगल लेंस देने की कोशिश की जाती है, और वाइड एंगल लेंस का क्या होगा, जो चेहरा है या जिसके पास से आप करेंगे तो वहाँ पे राउंड शेप की कुछ इमेज आपको दिखाई देगी। चेहरा भी आपने देखा होगा गोल गोल हो जाता है, तो इस तरह का दिखाई देता है। जबकि आप telephoto lens यूज़ करते हैं, जितना
आपके Mobile फ़ोन से दूर होंगे और Mobile जो लेंस है वो उसको क्रॉप कर देगा इमेज को, तो इन that case जो इमेज आएगी वो फ्लैट आएगी, यानी कि आप एक बड़ी इमेज का छोटा सा हिस्सा देख रहे हैं विदाउट क्रॉपिंग। एक्चुअल में क्रॉप नहीं हुआ, वो लेंस की वजह से हुआ है। तो वहाँ पे इमेज जो होती है या वीडियो जो भी आप रिकॉर्ड कर रहे हैं उसके साइज के ऊपर डिफरेंस नहीं है, वहाँ पे आप क्रॉप नहीं कर रहे, वहाँ पे पूरी क्वालिटी आपको मिलेगी। तो ये बेनिफिट हो जाता है इस तरह के लेंस का। तो आप दूर से भी और बढ़िया इमेज आप चाहते हैं, बढ़िया वीडियो आपकी बने, तो इन that case आप इसको यूज़ कर सकते हैं।
इसके कुछ फ़ोटोज़ को साइड बाय साइड कंपेयर किया है, जिसमें इस लेंस के साथ और बगैर इस लेंस के कुछ फ़ोटोज़ आप देख सकते हैं। उसके अलावा कुछ वीडियोज़ भी आप देख पाएंगे। और ज़्यादा सैंपल वीडियोज़ या फ़ोटोज़ आप देखना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से आप सारे फ़ोटोज़ या बहुत सारे वीडियोज़ को देख सकते हैं। लो लाइट कंडीशंस में इस तरह के लेंस बहुत हेल्पफुल होते हैं वीडियोज़ या फ़ोटोज़ लेने के लिए। आप सिनेमेटिक वीडियोज़ रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो लो लाइट कंडीशंस के अंदर बेस्ट क्वालिटी के वीडियोज़ आप रिकॉर्ड कर पाएंगे। और दूसरा सबसे बड़ा बेनिफिट इस लेंस का मिलता है स्लो मोशन के अंदर, क्योंकि Mobile फ़ोन से जब आप स्लो मोशन वीडियोज़ रिकॉर्ड करते हैं तो वहाँ पे बैकग्राउंड ब्लर का ऑप्शन नहीं मिलता, जबकि आप इससे स्लो मोशन वीडियोज़ रिकॉर्ड करेंगे तो आपको बैकग्राउंड ब्लर का अच्छा ऑप्शन मिल जाता है in comparison to mobile videos. तो ये एक प्लस पॉइंट बनता है इस तरह के लेंस के लिए।
और कई बार फोकस नहीं कर पाता नियर बाई ऑब्जेक्ट्स के ऊपर। अभी जैसे आप देख सकते हैं इसने बहुत अच्छे से फोकस किया है और काफ़ी अच्छी फुटेज यहाँ से आपको मिल सकती है। ऑटो फोकस काम करेगा या नहीं करेगा? यस, ऑटो फोकस बड़ा ही अच्छे से काम कर रहा है। वेल, तो आउटडोर में अगर आप वीडियो शूट करते हैं तो इस तरह की वीडियो क्वालिटी आपको इस लेंस के साथ मिलेगी। अब प्रेजेंटली मैं सैमसंग के S twenty one F E phone के ऊपर इसको लगा रखा है और ये वीडियो क्वालिटी मिलती है। हालांकि तो अभी मैंने लेंस को हटा दिया है और लेंस को हटाने के बाद इस तरह की क्वालिटी मिलती है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना इफेक्ट पड़ता है बगैर इसके और इसके साथ अगर हम वीडियो रिकॉर्ड करते हैं।
Telephoto lens होने की वजह से दूर की चीज़ों को पास दिखाता है। ऐसा ऑप्टिकल जूम का ऑप्शन कई Mobile फ़ोन के अंदर भी मिल जाता है या आप पिक्चर को भी जूम कर सकते हैं। बट इस लेंस की वजह से जो बैकग्राउंड ब्लर का ऑप्शन मिलता है वो जूम या क्रॉप से नहीं मिल पाएगा। इसकी वीडियो क्वालिटी को जांचने के लिए एक टेस्ट मैंने किया। मैं अपने जिस फ़ोन से अपने एजुकेशनल वीडियोस रिकॉर्ड करता हूँ, L G G eight X, उसके ऊपर इसको माउंट किया और डिजिटल बोर्ड को रिकॉर्ड करने की कोशिश की। डिजिटल बोर्ड मैंने इसलिए लिया सो that कि अंदाज़ा हो जाए कि कॉर्नर में या सेंटर में या किस पॉइंट के ऊपर किस तरह का इफेक्ट ये दे रहा है। जो रिजल्ट मुझे मिले उनको आप भी देख सकते हैं।
कॉर्नर्स के ऊपर ब्लर हो रहा है। यहाँ पे आप पॉइंट्स देख सकते हैं, सारे के सारे ब्लर हैं और ये ब्लरीनेस हर कॉर्नर के अंदर है, बट एट द सेंटर ये अच्छे से फोकस कर रहा है और बिल्कुल शार्प भी है। उसके साथ साथ कलर एबर्शन भी इसके अंदर देखने को मिलता है, जिसके कारण एजेस के ऊपर चाहे आप इंडोर रिकॉर्ड करें चाहे आप आउटडोर रिकॉर्ड करें, कलर या यूँ कहें डिस्टोर्शंस मिलेंगे ही मिलेंगे। परफेक्ट वीडियो या फोटो आपको नहीं मिलेगी। अगर आप इस तरह की रिकॉर्डिंग या फ़ोटोज़ लेते हैं जिसके अंदर पूरा फ्रेम मायने रखता है, इन that case ये लेंस आपके लिए नहीं है। अब ज़रूरी नहीं है कि ये डिस्टोर्शन दूसरी कंपनी के लेंस में भी आए। आप दूसरे सर्च कर सकते हैं sixty M M, seventy five M M या जो भी आपको मिले और देख सकते हैं क्या डिस्टोर्शन उसके अंदर भी आता है। अगर आप अच्छे फ़ोटोज़ या वीडियो चाहते हैं तो जिस भी लेंस के अंदर आपको डिस्टोर्शन दिखाई दे उसको स्किप कर दें, क्योंकि इसका अमाउंट भी कम नहीं है।
कि सेल्फी के साथ किस तरह की वीडियो क्वालिटी इसके साथ मिलेगी वो इस तरीके से है, क्योंकि मैंने अपने हाथ में ही इसको पकड़ा हुआ है और इतनी दूर से दिखाई देगा। अब मैं एक बार इसको हटा लेता हूँ और आपको भी अंदाज़ा हो जाए कि ये कितना नज़दीक ले आता है। वेल, तो अभी मैंने इसको हटा लिया है और देखिए इतनी दूरी के ऊपर था। फिर से लगाऊं, आप अंदाज़ा यहाँ से आपको हो जाएगा। यस, it's now working. कितना अच्छे से फोकस कर पा रहा है, कितना दूर की चीज़ों के ऊपर फोकस कर पा रहा है और एक्चुअल में क्या ये ब्लर कर पाएगा? क्योंकि ब्लर करना सिर्फ इसका काम नहीं है। ब्लर करने के लिए सेंसर की ज़रूरत पड़ती है, सेंसर साइज़ बड़ा होना चाहिए। Mobile फ़ोन का सेंसर साइज़ इतना बड़ा नहीं है कि वो इन चीज़ों को ब्लर कर पाए। उसके लिए आप पोर्ट्रेट मोड का यूज़ करें, वही ज़्यादा बेहतर रहेगा। अब हो सकता है एक आप क्वेश्चन पूछे कि बैक कैमराज फिर कैसे ब्लर कर लेते हैं। इससे बैक कैमराज के अंदर थोड़ा सा बड़ा सेंसर साइज होता है, उसके कारण आपको इमेज थोड़ी सी ब्लर महसूस होती है। क्यों होती है ये समझना चाहें तो नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर लिखिए, मैं उसके ऊपर भी एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा सो that आपको अंदाजा हो जाए कि रियल में ब्लर कैसे होता है और किस तरीके से कैमराज काम करते हैं, उसके पूरे पीछे की पूरी फिजिक्स क्या है, वो सारी चीज़ें उसके अंदर डिस्कस करेंगे।
इन सभी फ़ोटोज़ को देखने के बाद एक चीज़ तो क्लियर हो जाती है कि जो आप क्रॉप करते थे किसी भी इमेज को, उसकी बजाय आपको बेस्ट क्वालिटी की फ़ोटोज़ इस लेंस की हेल्प से मिलेगी। बट कॉर्नर्स के अंदर थोड़ा सा ब्लर इफेक्ट मिलता है। रही बात वीडियो की, तो वीडियो में भी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कॉर्नर्स के अंदर ब्लर हुआ था, कुछ इमेज डिस्टोर्शन है। अगर वो चीज़ें आपके लिए मायने नहीं रखती तो ये लेंस आपके लिए परफेक्ट है। अब मैं यहाँ पे ये नहीं कहूँगा कि ये लेंस बेस्ट है, आप दूसरे लेंस ट्राई ना करें, क्योंकि देखना ये है कि डिस्टोर्शन को कौन लेंस अच्छे से हैंडल कर पाता है। कई कंपनियां दूसरे कई दूसरी कंपनियां भी हैं, बेहतर होगा आप उनमें से कोई ट्राई करके देख लें जिसके अंदर ये डिस्टोर्शन मिनिमम हो, वो लेंस आप चूज कर सकते हैं। और अगर आप इस इफेक्ट को और ज़्यादा चाहते हैं, ब्लर इफेक्ट को, तो ये जैसे 60 है, 65 mm, 70, 75 mm, 80, तो आप हायर फोकल लेंथ का लेंस यहाँ पे चूज कर सकते हैं। बट हायर फोकल लेंथ के साथ एक समस्या आपके सामने रहेगी। जिस तरीके से अभी आप मोबाइल को अपने बिल्कुल क्लोज रख के वीडियोज़ रिकॉर्ड कर सकते थे, फ़ोटोज़ ले सकते थे, इसके लिए आपको दूर रखना पड़ेगा। जितनी फोकल लेंथ बढ़ेगी उतना आपको मोबाइल को अपने से दूर रखना पड़ेगा, बट क्वालिटी वो सर्टनली इंक्रीज होगी। दूसरा, अगर आप वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी करते हैं या डिस्टेंट ऑब्जेक्ट को, फोटोज़ को या वीडियोज़ को लेते हैं, तो इन दैट केस ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो सकता है, खासकर उनके लिए जो बाहर कहीं घूमने जाते हैं या व्लॉगिंग करते हैं, पहाड़ों में घूमते हैं या कहीं भी इस तरह की जगहों पे मोनूमेंट्स वगैरह के फ़ोटोज़ या वहाँ पे जो चीज़ें बनी हुई होती हैं, तो ये लेंस उस केस में आपकी हेल्प कर सकता है। ये ही नहीं, इस टाइप के लार्ज फोकल लेंथ के लेंस जो बेटर हो वो आप ले सकते हैं। तो कोई भी लेंस आप ले सकते हैं, बट ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, मिनिमम डिस्टोर्शन हो, जो एज होते हैं वहाँ पे कलर डिस्टोर्शन ना आए, कलर अबरेशन बोलते हैं इसको, और उसके साथ साथ वहाँ पे जो फोकल लेंथ है वो जितनी ज़्यादा होगी उतना दूर का आप अच्छे से देख पाएंगे। अब ये आपको देखना है कि आपकी रिक्वायरमेंट कैसी है। कई से लोग ऐसे होते हैं जिनको इतना ज़्यादा डिस्टेंस नहीं, सेल्फ पोर्ट्रेट फोटोज़ चाहिए या अपने दोस्तों के साथ कुछ फोटोज़ लेने हैं, इन दैट केस ये काफ़ी हेल्प कर सकता है। बट जिसको और भी ज़्यादा डिस्टेंस के ऊपर देखना है या इस तरह के फ़ोटोज़ लेने हैं तो इन दैट केस वो लार्ज फोकल लेंथ के ले सकते हैं। ये लेंस काफ़ी काम का है, आपको भी लगा हो तो ये एक लाइक कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ जो इसके बारे में डिसलाइक लगी वो थी, अगर ये एज के ऊपर थोड़ा सा ठीक कर देते तो ये लेंस लाइक ही रहता, डिसलाइक की कोई गुंजाइश ही नहीं थी। आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर लिखें, और अगर पसंद आया हो तो लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और आपका कोई भी क्वेश्चन या सुझाव हो तो हमेशा की तरह नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखें। So this was all about for the day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.